सो भाई ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट था, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने बोला अपने बच्चों को ये टॉपिक जरूर बताना चाहिए। तो भाई आपको बताना चाहूँगा, Giri Tutorials प्रदीप गिरी दोनों चैनलों पे trick videos, important questions, then live lectures, ऐसी बहुत सारी चीज़ें आ रही है जिससे आपका बोर्ड एग्जाम स्टूडेंट्स का बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाला है। तो दोनों चैनलों पे बहुत ज़्यादा अपना प्यार दिखाओ, सब्सक्राइब करो, क्योंकि यार थोड़ा बुरा बुरा लग रहा है, इतनी सारी चीज़ें आप लोगों के लिए की जा रही है, इतने सारे बच्चे विजिट कर रहे हैं पर सब्सक्राइब उसमें वन से दो परसेंट कर रहे हैं। भाई ऊपर वाला देख रहा है कि आपके सर लोग आपके लिए कितना हार्डवर्क कर रहे हैं, तो फ्री में तो दबाना है, दबा के हमें खुद को मोटिवेट कर दो। तो बात करेंगे हम पांच ऐसे कौन से मिस्टेक है। देखो मैंने बार बार बोला है कि दो स्टूडेंट है, दोनों स्टूडेंट के अगर आंसर को हम चेक करें तो आंसर सेम है, बट जब MARKS का कैलकुलेशन होता है तो इसको अलग MARKS मिलता है, अलग इसको अलग MARKS मिलता है। क्यों? क्योंकि देखो कुछ बातें ऐसी होती है जो दूसरे स्टूडेंट ने फॉलो की और इसने फॉलो नहीं की। तो मैं चाहता हूं कि मेरा हर बच्चा जितना Giri Tutorials pradeep giriupdate को देखता है वो हर बच्चा फॉलो करे इन चीजों को। तो चलो एक एक करके एक एक चीजों को हम देखते हैं। तो पहली बात भाई, रोल नंबर। रोल नंबर मैंने वैसे जो, जो हमारा आंसर शीट होता है, आंसर शीट का फर्स्ट पेज कैसे भरना है वो ऑलरेडी बताया हुआ। एक दो दिनों में हम लोग फिर से अलग तरीके से आपको बताने वाले, बट भाई आपको याद रहना चाहिए कि रोल नंबर, रोल नंबर जो हमें वर्ड्स में लिखना है, साथ में वर्ड्स में लिखने के साथ ही हमें नंबर फॉर्म में लिखना है, और उसमें कुछ भी गलती नहीं होनी चाहिए दोनों चीज़ों में लिखने के टाइम, नहीं तो वही आपका इंप्रेशन खत्म, टाटा बाय बाय। Then इसके बाद दूसरा सिग्नेचर, जो भी आपने एप्लीकेशन जब आप फॉर्म भर रहे थे उस समय जो सिग्नेचर किया वही सेम सिग्नेचर यहां भी करना। अगर ये मिसमैच हुआ ना तो भाई समझ लो गड़बड़ हो जाएगा। Then इसके बाद होलोग्राफ्ट एंड बारकोड। देखो भाई अभी अगर होलोग्राफ्ट एंड बारकोड आपको चिपकाने आ रहा है, लगाने आ रहा है तो ठीक है भाई अपने से लगा दो, नहीं आ रहा तो रिस्क मत उठाओ, टीचर को पास में बुलाओ, इशारों में बुलाओ, टीचर 10th and 12th हम दोनों बच्चे पहली बार एग्जाम दे रहे हैं, हाँ, और हम चाहते हैं कि हम पहली बार ही एग्जाम दे, इसके बाद न दे। तो भाई ये टीचर्स को क्या करो, वो टीचर आप ही लगा दो, आप ही चिपका दो, हम रिस्क नहीं उठा सकते। इसके बाद सेकंड, ये बहुत यहां से यहां से गड़बड़ होना स्टार्ट होता है। जो पहला पेज है, पहला पेज बहुत ज्यादा इंपैक्ट क्रिएट करता है जो पेपर चेकर के ऊपर। पहले पेज में अगर आपने कट शट करना स्टार्ट किया, आपने सिस्टमेटिक वे में लिखा नहीं, अच्छी तरीके से नहीं लिखा, तो भाई कहीं ना कहीं Examiner जो हमारा पेपर चेकर है उसके दिमाग में बैठ जाता है कि भाई इसका हाफ ऑफ MARKS उड़ाते जाना, उड़ाते जाना, उड़ाते जाना, और भाई हाफ ऑफ MARKS भी उड़ता चला गया ना, एक बार उसके दिमाग फिट हो गया ना तो हाफ MARKS तो वो फिक्स ही कर लेगा, क्योंकि उसको नंबर ऑफ पेपर चेक करने रहते हैं एक एक दिन के अंदर बहुत सारे पेपर चेक करने रहते हैं, और उसी गुस्से में आपका हाफ ऑफ MARKS उड़ता चला जाएगा। इसलिए भाई फर्स्ट जो पेज है ना उसको जितना क्लीन, जितना अच्छा, जितने अच्छी तरीके से बना सकते हो उतना अच्छा बनाना। पहले पेज में गड़बड़ बिल्कुल करना मत, बिल्कुल नहीं करना है। ये स्कूल नहीं है कि टीचर आपको चेहरे से पहचानती है, आपका नाम को जानती है, आपके रोल नंबर को जानती है, तो कुछ ना कुछ MARKS अच्छा मिलता जाता है। वहां कोई किसी को नहीं जानता, वो बस पेपर को जानता है और पेपर को उस तरह से MARKS उड़ाता जाएगा, वो कम भी हो जाएगा तो उसको क्या लेना देना। इसलिए पहला पेज जितने अच्छे से डिजाइन कर सकते हो, जितने अच्छे से पॉइंट लिख सकते हो उतने अच्छे से लिखो। इसके बाद अगर हम सेकंड की बात करें तो सेकंड भाई बहुत ज़्यादा जरूरी है। सेकंड वाला जो पॉइंट है हमारा, अगर मैं सेकंड की बात करूं तो सेकंड में attempt the questions sequence wise. Sequence wise जैसे मान लो अभी अभी क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री फोर फाइव दिया हुआ है, ओके, ऐसा दिया हुआ है, जस्ट एग्जांपल ऐसा दिया हुआ है। और बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं पता है, ये मेरे को मेरे को इसमें से ना फोर्थ आता है, फोर्थ मैंने लिख दिया, वो मेरे को मेरे को सेकंड भी आ रहा है, सेकंड लिखेगा तेरा भाई, और ये मेरे को फर्स्ट आ रहा है, फर्स्ट लिखेगा, नहीं मेरे को फिफ्थ आ रहा है, ऐसा ऐसे करके इस सीक्वेंस में आप लिखो, बहुत गड़बड़ है, बहुत बेकार इंपैक्ट क्रिएट करता है भाई। पता है पेपर चेकर के बाद आंसर की होता है और उस आंसर की में उसको लाइन वाइज चीजें दी रहती है, और उसको जब पेज इधर उधर पलट के देखना होता है ना तो उसको ऊपर बहुत बुरा असर पड़ता है और आपके MARKS पे भी बहुत बुरा असर पड़ता है। अगर आप पहले से इसको देख लो, पहले से देख लो इसमें कौन से क्वेश्चन आपको आ रहे हैं, तो आपने देख लिया कि पहला आ रहा है तो पहला पहले लिखो, देन इसके बाद सेकंड लिखो, देन इसके आपको फोर्थ आ रहा है फोर्थ लिखो, देन फिफ्थ लिखो। तो इस सीक्वेंस में आप लिखोगे तो पेपर चेकर को पेपर चेकिंग करना आसान रहेगा और इससे आपका आपके मतलब पेपर पे MARKS का इंपैक्ट बहुत अच्छा गिरेगा। तो भाई ये गड़बड़ बिल्कुल करना नहीं है, बिल्कुल नहीं करना है। मैं आप सभी को ये बार बार बोल चुका हूँ कि बिल्कुल गड़बड़ करना नहीं है। अब चलते हैं आगे, अगला जो हमारा थर्ड है, write the answer point wise. बार बार मैंने बोला है, बार बार मैंने बोला है कि हर चीजों को, लैंग्वेजेस को छोड़ के जितने भी साइंस हो गए, हिस्ट्री हो गए, ये सभी, या तो फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, सभी को पॉइंट वाइज लिखो। अगर मेन स्टेटमेंट है तो मेन स्टेटमेंट को आप सभी को, मेन स्टेटमेंट को आप सभी को किस तरह से लिखना है, ओके भाई आजा। मेन स्टेटमेंट आपने लिखा कुछ भी, अगर मान लो जैसे मैं यहाँ यही लिख देता हूँ, चलो यहाँ लिखने दे, ये पॉइंट यहाँ ऐसा लिखा हो, मेन स्टेटमेंट आपका पॉइंट है तो पॉइंट को ऐसे अंडरलाइन, देन इसके बाद number one, number two, number three, इस तरह से करके लिखना है। मतलब कैसे लिखना है, हमें पॉइंट वाइज लिखना है। अगर हमने पॉइंट वाइज लिखा तो ये इम्पैक्ट बहुत अच्छा जाता है Examiner के ऊपर, भले हमने जहां से पढ़ा है वहां से दिया नहीं है, पर आपको लिखना है। इसके बाद last, attempt all the questions, भले भाई आता है नहीं आता है, कुछ भी होता है, मैंने इसलिए बोला है कि बच्चों को सभी को बोला है कि सभी चैप्टर, जो चैप्टर छूट रहे हैं उन चैप्टर को क्या करो, उनके चैप्टर के हेडिंग पढ़ लो, उन चैप्टर में कितने टॉपिक्स है उन टॉपिक्स को एक बार देख लो, उसमें क्या क्या है, थोड़ा अपने दोस्त को कॉल करके पूछ लो कि भाई इसके अंदर क्या है, क्योंकि दोस्त समझाएगा तो आपको समझ में आ जाएगा, छोड़ो मत। तो क्या होगा अगर उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ गया तो कम से कम आप उसमें कुछ लिख के या कुछ तो उससे रिलेटेड कुछ भी लिख के आ जाओगे, तो भाई ये भी MARKS मिलने के चांसेस है। तो हमें कोई भी क्वेश्चंस को, हमें कोई भी क्वेश्चंस को छोड़ना नहीं है। अगर हमने इन पांच मिस्टेक्स को संभाल लिया ना तो भाई हमारे MARKS बिल्कुल जो पेपर चेकर है कम बिल्कुल नहीं कर सकता और हमारा स्कोर बहुत अच्छा हो जाएगा। तो इस वीडियो को जितना हो सके लोगों तक शेयर करो, लोगों तक पहुंचाओ, जिससे लोगों को अपने मिस्टेक्स पता चले। Thank you so much guys, जय हिंद दोस्तों।